हाई फ्रेंज मैं मीना और मेरे चैनल में आपका स्वागत है और आज मैं आपके लिए अपने चैनल में एक नया टॉपिक और नया तरीके का एक्सरसाइज लेके आई हूँ इस वीडियो में ये नया है पर ये बहुत ही common सी problem है जो mostly कहीं न कहीं किसी एज पर सबको कहीं न कहीं होते रहती है पर इसको हम कीगल एक्सरसाइज कहते हैं कीगल एक्सरसाइज को करने से पहले हमें उन मसल को जानना बहुत जरूरी है जिनको स्ट्रॉंग करने के लिए हम ये एक्सरसाइज करेंगे तो कीगल एक्सरसाइज को करने के लिए हम पेल्विक फ्लोर की मसल को यूज करते हैं और उसको स्ट्रॉंग करते हैं अब आपको लग रहा है ये कीगल एक्सरसाइज क्या है सरसाच करने के लिए हम अपने पेल्विक फ्रोर के मज़ल को मजबूर्ट करने के लिए ये व्यायाम करते हैं और इसके करने से हमारे सरीर की एक सबसे बड़ी समस्या का समाधान होता है आपने कभी न कहीं किसी न किसी से चरूर सुना होगा इस प्रॉब्लम के बारे में अगर आपको ये खुद नहीं होगी प्रॉब्लम तो चरूर आपके किसी जान पहचान वाले ने आपसे कभी शेयर किया होगा कि कुछ लोगों को तेज खासने से या स्नीज आने से उनको यूरीन लीकेज हो जाता है यह बहुत बड़ी पीमारी में ही है सबको होता है यह होने का से फेगी कारव है कि हमारे pelvic floor की muscle कमजोर हो जाती है और फिर वो हमें urine hold करने की जो ताकत होती है वो खतम हो जाती है इस exercise करने से हमारे वो muscle strong होती है और हमें वो छमता फिर से बढ़ जाती है ये problem और तो और पुर्षों दोनों में हो सकती है अगर आपको लगता है कि ये सिर्फ और तो को होता है तो आप गलत है ये problem और तो और पुर्षों दोनों में होती है और दूसरी problem आपको जैसे आपको potty जाना है बट आप रोप नहीं सकते potty को क्योंकि जब आपको जाना है तो जाना है क्योंकि आपका muscle weak है और आप में वो छमता कम हो चुकी है आपका next question होगा कि ये समस्या आपको कम होती है तो जब हम धीरे धीरे old होते हैं या हमारी एज बढ़ती है तो हमारे muscle कमजोड होने लगती है उस टाइम पे भी हमें ये समस्या होती है pregnancy और child birth के बाद भी हमारे abdominal muscle weak हो जाती है उसके बाद भी कुछ लोगों को ये problem होती है कि वजन बढ़ते की वज़े से आपका जब वजन हिसाब से ज्यादा बढ़ जाता है तो भी ये problem हो सकती है क्योंकि आपकी muscles भी खोने लग जाती है अब आपको ये question होगा कि आप इसका अभ्यास कब कर सकती है तो बहुत ही आसान question है कुछ लोग तो ऐसे सोच रहे होंगे हमार पास कहा time है एक और exercise करने का सही सोच रहा है लेकिन हम आपको बता रहें ये exercise अगर आप computer पर काम करते हैं office में हैं अपने desk पर बैट के काम कर रहा है आप उस time पर भी कर सकते हैं अगर आप लेटे हुए आराम कर रहा है या पापने text या email लेक्स चेक कर रहे हैं उस time पर भी कर सकते हैं तो इसको कहीं भी कभी और किसी ही time पर बस इसको करने के लिए आप को प्रापर तरीके और प्रापर मसल को जानना बहुत ही ज़रूरी है इसको करते टाइम प्रॉपर तरीके और प्रॉपर मसल को नहीं उज़ कर रहा है तो आप इस एक्सरसाइज को नहीं कर रहा है आप किसी और ही मसल को स्ट्रॉंग कर रहा है इस एक्सरसाइज को करने के लिए आप सही मसल को कैसे खूजें इसके कई तरीके हैं आप अपने डॉ इस एकसरसाइज को करने से पहले अगर आपको बात्रूम जाना है तो आप बात्रूम के लिए जाए बात्रूम करते टाइम जब आप फुल फ्लो में बात्रूम कर रहे हैं तो आप अपने बात्रूम के फ्लो को पिंच करें और पिंच करके तीन से पांच सेकंड होल करने की कोसिस करें अगर जिसको ये प्रॉब्लम है वो पांच सेकंड तक नहीं होल कर पाएगा लेकिन एक से दो सेकंड या तीन सेकं बहुत बड़ी बात है तो आप डिसपोंट ना हो क्योंकि इंपोर्टेंट यह है कि आप पिंच कर पा रहे हैं कुछ लोगों को हो सकता है पिंच करने में भी प्रोब्लम हो क्योंकि वह पिंच करते टाइम भी उनको थोड़ी लीकेज होती रहती है तो आप उस टाइम जो पिंच आप करते हैं जो फिलिंग आपको आती है जो मसल आपको फील होती है कि पुल होके उपर जा रही है इस एक्सरसाइज को करते टाइम आपको वही फिलिंग आने चाहिए अगर आप भूल जाते हैं जैसे आप बात्रूम से निकले और कहीं बाहर वैथे हैं दूसरे दिन या तीसरे दिन या उसी दिन और आप भूल जाते हैं कि आपको कैसी फीलिंग आ रहे थी या कौन सी मसल पुल हो रहे थी उपर की तरफ और आपने फोल्ड किया था तो आप फिर जब bathroom करने जाएं तो इसका practice करें और धीरे धीरे आपको वो feeling आ जाएगी और आप इस exercise को proper और सही तरीके से सही muscle को यूज करते हुई करने लग जाएंगे अगर इस exercise को करते time आप अपने पैरों के उपरी muscle को या अपने बटाक्स की muscle को या अपने stomach की muscle को यूज कर रहे हैं तो आप समझ लीजे आप इस exercise को पूरी गलत तरीके से कर रहे हैं और आपको इससे फायदा नहीं मिलेगा finally जब आप proper तरीके से proper muscle को यूज करते हुए इस exercise करना जान जाएंगे तो आप इस exercise को कभी भी कहीं भी किसी भी time कर सकते हैं पर इस exercise को करने से पहले कुछ चीजों का धान देना पड़ेगा जैसे कि आपका bladder empty होना चाहिए तो इस exercise को करने से पहले आप bathroom जाएं और अपने bladder को empty करें आप उस टाइप भी practice कर सकते हैं दूसरा अगर आपको pain या कोई uncomfortable feeling हो रही है तो प्लीज आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें इस exercise को उसके बात करें और तीसरा अगर इस exercise को करते टाइम आपको leakage हो रहा है तो आप प्लीज इस exercise को ना करें और अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें क्योंकि अगर इस exercise को करते टाइम आपको leakage हो रहा है तो यह आपकी muscle को और भी weak बना देंगे तो आप इसको करने से पहले अपने डौटर से 건설 करें और आपका डॉक्टर आपको फ्रापर तरीके से बता रेगा कि आगे आपको क्या करना है टी सेट अफ टैन यार दिन भर में थीन बार करने की ज़रूरत है एक सेट में तेन टाइम करेंगे और तीन से पांच सेकंड होल्ड करने की कोसिस करेंगे अगर आप से पांच सेकंड तक होल्ड नहीं होता है तो कोई बात नहीं है There is a starting point और चार से छे हपते करिए 4-6 week करने पर आपको इस exercise के करने का फायदा दिखेगा और आपको उसके benefit पता चलेंगे That's it for today Thank you so much guys Stay home, stay safe And if you like my video Please click the like button And subscribe to my channel Bye bye, see you soon